संतरा हम सभी को बहुत पसंद होता है क्योंकि इसमें बिटामिन C पाया जाता है जो हमारे स्वास्ते के लिए काफ़ी फायदे मन्द होता है संतरी के छिलके से लेकर फल में कई तरह के पोश्टिक तत्व पाये जाते हैं इसलिए ये अपने गुणों के कारण पूरी दुनिया में लोग पिरिया है संतरा किसी भी छोटे बजार में आसानी से मिल जाता है इसे छिलकर खाया जाता है या इसका जूस प्रिबना को कुछ लोग पीते हैं इस फल में सभी पोसकतत मोजुद होते हैं जो स्वस्त रहने के लिए बहुत जरूरी होते हैं तो आज के इस वीडियो में हम आपको संतरा खाने के से मिलने वाले फायदे बताने वाले हैं लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले में एक चोटी सी रिक्वेस्ट है इसके अलावा संतरी के जूस का इस्तिमाल कई तरह के पेपदार्तों और स्वाधिष्ट बेंजनों में भी किया जाता है अगर खाने पीने के अलावा संतरे के फायदों की बात की जाए तो यह कई वीमारियों के खतरों से भी छुटकारा दिलाने में मदद करता है तो यह जानते हैं कैसे हिर्द्य स्वास्ति के लिए बहुत लावदायक है संतरा हिर्द्य स्वास्ति के लिए संतरा बहुत फायदेमंद होता है क्योंकि इसके अंदर कई पोसक्तात्वों होते हैं जिन मेंसे पोटेसियम और बिटामिन C हिर्दे स्वास्थे के लिए काफी फायदमन माने जाते हैं वहीं पोटेसियम के सेवन से उच्च रख्त चाप, हार्ट अटैक और इस्ट्रोक के जोखिम को कम किया जा सकता है साथ ही बिटामिन C कोलेस्ट्रोल को नियंतिर्द कर हिर्दे को स्वास्थ बनाए रखने में काफी मज़द करती है आप चाहें तो संत्रे के रस को अपने डाएट में सामिल कर सकते हैं नमबर टू, रोक पिर्तुरोदक छमता को मजबूती देता है संत्रा सरीर की रोक पिर्तुरोदक छमता को मजबूती प्रदान करने के लिए भी संत्रे का सेवन बहुत फायदेमन साबित हो सकता है क्योंकि संत्रा बिटामिन C जैसे जरूरी पोसकत तत्वों से भरपूर होता है जो रोक पिर्तुरत चमताओं को मजबूत करने का काम करता है इसके अलाबा इसमें एंटी प्रोली फेरेटिप गुन होते हैं जो सपेद रख्त कोशिकाओं को बढ़ा कर रोक पिर्तुरत चमताओं को मजबूत करने का काम करते हैं इसलिए डाइट में संत्रे को सामिल करना आपके लिए फायदमद हो सकता है। संत्रा आखो की छोटी मोटी समस्यों से छुटकाड़ा दिलाने में भी काफी कारगर्शा भीत हो सकता है। दरसल संत्रा बिटामिन C का एक अच्छा सुरूत है जो आखों को स्वस्त रखने के साथ साथ मोत्यबिंद जैसी आखों की समस्चाओं के खत्रे को कम करने का काम करता है। इसके अलावा संत्रे का सेवन बढ़ती उमर में आपकी आखों की रोशनी को प्रवावित होने से बचा सकता है। पहुचाने का काम करता है जिससे एनीमिया से इदाहत मिल सकती है। तो अगर किसी बेक्ति को एनीमिया की समस्या है तो वह डोक्टरी सला के बाद संत्रे को अपने डाइट में सामिल कर सकता है। तो दोस्तों ये थे संत्रा खाने से सरीर को मिलने वाले फायदे। ये वीडियो के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब जरू करें तो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए अपना खयाल लखें जै हिंज जै भारत करें तक के लिएक लिए ऑले तक कि लिए हमारा चैनल के लिए पारत